देखिए, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी बुलडोजर के नाम पे बुलडोजर पॉलिटिक्स के जरिए इस देश की जनता को गुमराह करने का काम कर रही है। आपने देखा होगा शाहीन बाग तो झांकी थी और मंगोलपुरी एनएफसी में बुलडोजर चलाना जारी है। भारतीय जनता पार्टी ये देश के हिंदुओं के ऊपर भी बुलडोजर चलाने का काम कर रही है। आखिर इस देश की जनता को जिस तरह से बीजेपी ने एक ऐसे प्रोपेगेंडा तैयार किया है कि आप बताइए, जब कल शाहीन बाग में बुलडोजर पहुंचा, सारी स्ट्रीम मीडिया और गोदी मीडिया इस तरीके से उसको दर्शाना चाहती थी, देश की जनता को एक ऐसा मैसेज देना चाहती थी कि शायद शाहीन बाग इस देश के लिए मुद्दा बन चुका है। जिस तरह से सीए एनआरसी का आंदोलन हुआ, वहां पे वो सीधे बीजेपी और एमसीडी का जो टारगेटिंग था वो शाहीन बाग था। लेकिन आपने देखा आज मंगोलपुरी और एनएफसी में जिस तरह से हिंदुओं के भी घरों को तोड़ा जा रहा है, ये वाकई में कहीं ना कहीं समझना होगा। जो लोग कह रहे हैं कि देश का हिंदू खतरे में है, अरे भारतीय जनता पार्टी ये आपके घरों पे भी बुलडोजर चलाने का काम कर रही है। इसी सरकार ने जहांगीरपुरी के बाद राजस्थान में मंदिर तोड़ने का काम किया, उसके बाद शाहीन बाग बुलडोजर लाया। आखिर आप बताइए, इस तरह से बुलडोजर के जरिए देश के गरीबों को, देश के आम नागरिक के ऊपर बुलडोजर चल रहा है। क्या देश में रोटी कपड़ा मकान होना चाहिए? देश में महंगाई पे ऊपर बुलडोजर चलना चाहिए? लेकिन आप जैसे पत्रकार इस देश को तोड़ने के लिए सिर्फ आ जाएंगे। देश में गरीबों का बुलडोजर चल रहा है। आखिर हम कल शाहीन बाग में थे, शाहीन बाग में जिस तरह से मीडिया उसको प्रदर्शित करना चाहती थी और ये सीधे तौर पे देश में संदेश देना चाहती थी कि भारतीय जनता पार्टी,
अनऑथराइज कल रामदास अठावले जो केंद्रीय मंत्री उन्होंने कहा है कि किसी भी कीमत पर अनऑथराइज दिल्ली में नहीं रहने देंगे, जहां भी अनऑथराइज है वहां बुलडोजर चलेगा।
अरे कौन है ठावले ठाकरे, ये पता ना कहाँ से नाम ले आते हैं जिसको कोई जनता जानती ही ना हो।
अरे केंद्रीय मंत्री है।
आखिर केंद्रीय मंत्री कौन मंत्री, तो ऐसे भारतीय जनता पार्टी में तो मंत्रियों का पता ही नहीं है। कोई सा, वो साक्षी महाराज जी का बयान आ जाएगा, संगीत सोम का बयान आ जाएगा कि बानवे में तो मंदिर था और बाईस में अब gyanvapi का। तो ये देश में लोग तोड़ने का काम कर रहे हैं, जो एक संगठन के नाम पे, जो हिंदुओं के नाम पे हिंदुओं को बरगलाने का काम कर रहे हैं। ऐसी भारतीय जनता पार्टी अब ये नफरत की राजनीति करेगी तो देश में नफरत नहीं चलेगा, अब प्यार की राजनीति होगी। क्योंकि आप देख रहे होंगे इसी सरकार ने इस पूरे देश में बुलडोजर के जरिए लोगों को डरा रही है। ये सत्ता की आड़ में एक डराने का काम किया जा रहा है, लेकिन हम डरने वाले नहीं हैं, ना डरे हैं ना झुके हैं, ना दबेंगे ना मिटेंगे। हम इंकलाबी लोग हैं, इस सरकार के सवाल पूछेंगे।
gyanvapi मंदिर मस्जिद में पहले मंदिर के संकेत मिल रहे हैं और जांच हो रही है, तो आपको क्या आपत्ति है?
देखिए, आप बताइए, अगर gyanvapi आप बताइए, इस समय धार्मिक स्थल एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे ये कहता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस आजादी के बाद भारत में जो भी यथायथ स्थिति है, चाहे वो मंदिर हो, चाहे मस्जिद हो, चाहे गिरजाघर हो, चाहे गुरुद्वारा हो, जो जस का है तस का रहेगा।
हम्म।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी और इस वक्त जो ये सीधे तौर पे gyanvapi का क्या ये एक संदेश देना है, वो जो नारे को प्रदर्शित करना है, जो बीजेपी और संघ का एक नारा था, ayodhya तो झांकी है, काशी मथुरा बाकी है, ये भारतीय जनता पार्टी उस नारे को आगे ले जाना चाहती है, क्योंकि ये चुनाव में जिस तरह से अब राम मंदिर का मुद्दा तो इन्होंने भुनाया, लेकिन अब आने वाले जो चुनाव हैं वो भारतीय जनता पार्टी धार्मिक सिलेबस के जरिए किस तरह से देश की जनता को गुमराह करना चाहती है। श्रृंगार गौरी मंदिर और gyanvapi masjid का जो ये मुद्दा है, ये कोई मुद्दा नहीं है। इस वक्त देश में महंगाई का मुद्दा होना चाहिए, शिक्षा का मुद्दा होना चाहिए, बेरोजगारी का मुद्दा होना चाहिए, लेकिन स्ट्रीम मीडिया अगर मस्जिद का मुद्दा दिखाएगी तो आप जैसे सोशल मीडिया के पत्रकार भी वही मुद्दा लेके चले आएंगे। आप महंगाई पे देश की जनता से बात करेंगे?
आज शंकराचार्य जी आगरा में ताजमहल में अगर hanuman chalisa का पाठ करना चाहते हैं, पूजा करना चाहते हैं, वहां से उनको भगा दिया जाता है।
आपको पता होना चाहिए, शंकराचार्य जी नहीं, वो कुछ दिन पहले ढोंगी परमहंस जी, उन्होंने कहा था कि हम सरयू में अगर एक तक एक हिंदू राष्ट्र नहीं बनेगा तो हर सरयू में समाधि ले लेंगे। अरे ये ढोंगी लोग हैं, ये चोला पहन के इस देश में ढोंग करने का काम करते हैं। आप भी भगवा पहन लीजिए और देश में कहिए कि अब यहाँ पे मंदिर है। मैं कहता हूँ जो केंद्रीय कार्यालय बीजेपी का है उसके नीचे शिव मंदिर की मूर्ति पड़ी हुई है, जरा बुलडोजर उस पर चलवाया जाए, शिव मूर्ति के निकले, क्योंकि हमारे भगवान को इन्होंने बदनाम करने का काम किया है।
ऐसे ऐसे बिना तथ्यों के कह रहे हो।
आखिर अच्छा, तो आप तथ्यों के कह रहे हैं, ताजो महल को आप qutub minar पे hanuman chalisa पढ़ेंगे, दे, नहीं देश, देश में, देश में नफरत।
आज qutub minar के अंदर आज hanuman chalisa पढ़ने क्या गुनाह है? qutub minar पे hanuman chalisa का पाठ हो रहा है तो क्या दिक्कत है आपको?
आप बताइए, आज कोई देश का मुसलमान, आप बताइए, वो कह के आया हो कि हम मंदिर के बाहर नमाज करेंगे, कोई खबर आई आपको?
नहीं,
ये कौन लोग हैं जो धर्म की आड़ में अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने का काम कर रहे हैं? कोई उधर raj thakre से बयान आता है, कोई नवनीत राणा सा बयान आता है, कोई qutub minar पे चढ़ के। अरे भाई, इस देश में अगर मुद्दे आपको भुनाने हैं तो एक ही बार फैसला कर लीजिए आपको कहाँ कहाँ मंदिर बनाना है। अगर गरीब के घरों को तोड़ के मंदिर बनाना है तो ठीक है, बना दीजिए, हमारे भी घरों पे बुलडोजर चला दीजिए। देखिए, धर्म आस्था का प्रतीक है। मैं भी ब्राह्मण, सुनिए, मैं भी ब्राह्मण समाज से आता हूँ, मैं भगवान की पूजा पे विश्वास रखता हूँ, भगवान की आस्था, अपनी आस्था पे विश्वास रखता हूँ।
आपने सुना नहीं? हम्म,
ये नहीं है कि मैं अपने भगवान को व्यापार बनाने के लिए कार्य करता हूँ। ये भारतीय जनता पार्टी ये सीधे तौर पे व्यापार करना चाहती है, राम के नाम को बेचना चाहती है। अगर आप हमारे राम के नाम को बेचेंगे तो हम आपके खिलाफ मुंह तोड़ जवाब देने का काम करेंगे।
बेच, बेचने वाली बात कहाँ से आ गई? हिंदू राष्ट्र बना रहे हैं, भाजपा का कहना है जब तक हिंदू राष्ट्र नहीं बन जाएगा तब तक भाजपा चैन से नहीं बैठेगी।
चंदा चोरी कौन किया था?
भगवान श्री राम के नाम पे चंदा चोरी कौन करने का काम किया? आप चुरवाए थे क्या चंदा?
वो चंदा वो खर्चा हो गया कार्यकर्ताओं के।
हाँ, कौन सा खर्चा, कौन सा खर्चा? अच्छा, कार्यकर्ताओं ने चाय पानी पिया तो ये जन राम नाम, राम नाम की लूट है।
हाँ, मात्र चौदह हजार करोड़ रुपए खर्चा हो गया।
लूट सको तो लूट लो, आप भी लूटो, राम नाम की लूट है।
मात्र
राम नाम के नाम पे लूटो, देश की जनता का खून पीने का काम करो, महंगाई सिलेंडर एक हजार करो। राम राज्य चल रहा है। राम राज्य के काल में जनता के घरों पे, गरीबों के घरों पे बुलडोजर चला के गरीबों को बेघर कर रहे हैं। आप कह रहे हैं राम राज्य है।
आप कह रहे चंदा।
देखिए, बुलडोजर जिस तरह से बुलडोजर को दिखाया जा रहा है, ये वाकई में कहीं देश के गरीबों के ऊपर बुलडोजर नहीं चल रहा है। जिस तरह से ये बुलडोजर का पॉलिटिक्स किया जा रहा है गरीबों के ऊपर चला के, आज बताइए जहांगीरपुरी में आपने देखा होगा बुलडोजर।